Hello judicial service aspirants, JudicialDream की Model answer क्लास में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारी एम पी जी एस की जो टेस्ट सीरीज़ है वो 13 सितंबर को लॉन्च हो चुकी है और हमने सबसे पहला मॉक टेस्ट I P C का अपलोड किया था। उसके बाद हमने सी पी सी, सी आर पी सी और इंडियन एविडेंस एक्ट का मॉक टेस्ट अपलोड किया था और हमने 12 अक्टूबर को अपना नया मॉक टेस्ट जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का था उसको अपलोड किया था। जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारी फुल टेस्ट सीरीज़ को बाय किया है उनके लिए ऑल द बेस्ट, परंतु अभी तक जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारी फुल टेस्ट सीरीज़ को बाय नहीं किया है वे हमारे इंडिविजुअल मॉक टेस्ट को भी बाय कर सकते हैं और उसे एनालाइज करने के बाद यह डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें हमारी फुल टेस्ट सीरीज़ को बाय करना चाहिए या बाय नहीं करना चाहिए। और अगर उनके मन में कोई भी डाउट है तो वो ब्रोशर में से हमारी टेस्ट सीरीज़ की सारी डिटेल को पढ़ सकते हैं और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो वो हमारे ब्रोशर में दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके उस डाउट को कभी भी क्लियर करवा सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स बिहार के जुडिशरी के एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं उनकी अच्छी प्रिपरेशन के लिए हमारी टीम ने एक स्पेशल टेस्ट सीरीज़ को लॉन्च किया है। जो भी स्टूडेंट्स हमारी उस टेस्ट सीरीज़ को बाय करने में इंटरेस्टेड हैं वो हमारे ब्रोशर में से उस टेस्ट सीरीज़ की सारी डिटेल को पढ़ सकते हैं और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो वो ब्रोशर में दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके उस डाउट को कभी भी क्लियर करवा सकते हैं। चलो अब हम अपने आज के Model answer को डिस्कस करते हैं। जो आज का Model answer है वो एक बड़े ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर है जो कि रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal rights हैं और इस पर डायरेक्टली क्वेश्चन किसी भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है और एग्जामिनर आपको पूछ सकता है कि discuss the concept of restitution of conjugal rights under the Muslim law. अगर किसी भी एग्ज़ाम में आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपने सबसे पहले यह बताना है कि किसी भी रिलीजन में, चाहे वो हिंदू रिलीजन है चाहे वो मुस्लिम रिलीजन है, उसमें जो मैरिज है वो एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है और वो सिर्फ पार्टीज़ को आपस में एक साथ रहने के लिए ही नहीं अलाउ करता बल्कि कई मैट्रिमोनियल राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस को भी अराइज करता है और हर एक पार्टी को बाउंड करता है कि वो उन मैट्रिमोनियल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करें। इसके अलावा जो मैरिज है वो पार्टीज़ को यह फ्रीडम देती है कि वो एक दूसरे की कंपेनियनशिप को एंजॉय करें और एक दूसरे को फाइनेंशियली, फिजिकली और इमोशनली सपोर्ट करें। इसके बाद हम अपने आंसर में बताएंगे कि यह हर एक पार्टी की जिम्मेवारी है कि वो अपनी मैट्रिमोनियल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करे, परंतु अगर किसी भी केस में कोई भी पार्टी अपनी मैट्रिमोनियल ऑब्लिगेशंस को परफॉर्म नहीं करती है और वो बिना किसी रीज़न के दूसरी पार्टी को छोड़ देती है तो उस केस में क्या एग्रीव्ड पार्टी के पास यह अधिकार है कि वो जो रॉन्ग डूअर है उसको कंपेल कर सके कि वो अपनी मैट्रिमोनियल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करे।
तो इस क्वेश्चन को क्लैरिफाई करने के लिए हम बताएंगे कि Muslim law के अकॉर्डिंग अगर कोई भी पार्टी अपनी मैट्रिमोनियल ऑब्लिगेशंस को परफॉर्म करने से मना कर देती हैं और वो बिना किसी कारण दूसरी पार्टी को छोड़ देती हैं, तो उस केस में जो एग्रीव्ड पार्टी है उसके पास यह अधिकार है कि वो कोर्ट में RESTITUTION OF CONJUGAL RIGHT के सूट को फाइल करें और दूसरी पार्टी को कंपेल करे कि वो अपनी मैट्रिमोनियल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करें। इसके बाद हम अपने आंसर में बताएंगे कि जो conjugal rights हैं उसका मीनिंग मैट्रिमोनियल राइट्स हैं और जो सोसाइटी है उसका मतलब कंपेनियनशिप है। इसका मतलब यह है कि जो वो दो पार्टीज़ हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ रहती हैं और अपने मैट्रिमोनियल राइट्स को फुलफिल करती हैं। इसके बाद हम अपने आंसर में बताएंगे कि अगर कोई भी पार्टी विदाउट एनी एक्सक्यूज़ दूसरी पार्टी के साथ रहने से मना कर देती है या फिर दूसरी पार्टी के साथ मैट्रिमोनियल इंटरकोर्स को करने से मना कर देती है, तो उस केस में हम यह डीम करते हैं कि उसने दूसरे पार्टी की सोसाइटी को छोड़ दिया है। तो हम यह कह सकते हैं कि विड्रॉन फ्रॉम द सोसाइटी का मतलब यह है कि उसने दूसरी पार्टी को डिज़र्ट कर दिया है। तो हम यह कह सकते हैं कि जो विड्रॉन फ्रॉम सोसाइटी वर्ड है उसमें डिजर्शन के एलिमेंट होते हैं। इसके बाद हम अपने आंसर में बताएंगे कि जो विड्रॉन फ्रॉम सोसाइटी में डिजर्शन के एलिमेंट हैं वो डिजर्शन को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। The first one is actual desertion and the second one is constructive desertion. इसके बाद हम अपने आंसर में बताएंगे कि एक्चुअल डिजर्शन का मीनिंग यह है कि अगर कोई भी एक party without any reasonable excuse दूसरी पार्टी के साथ रहने से मना कर देती है और वो उसे छोड़कर किसी और जगह पर रहने लग जाती है तो वो एक्चुअल डिजर्शन माना जाता है। परंतु अगर किसी भी केस में एक पार्टी अपनी मैट्रिमोनियल ऑब्लिगेशंस को परफॉर्म करने से मना कर देती है परंतु वह दूसरी पार्टी के साथ एक ही छत के नीचे यानी कि एक ही घर में रहते हैं परंतु मैट्रिमोनियल इंटरकोर्स करने से मना कर देती है, तो उस केस में हम उसे कंस्ट्रक्टिव डिजर्शन डीम करते हैं। Muslim law के अकॉर्डिंग इन दोनों केसेस में यानी कि अगर कोई भी पार्टी एक्चुअली डिजर्ट करता है दूसरी पार्टी को या वो कंस्ट्रक्टिवली डिजर्ट करता है दूसरी पार्टी को, तो एग्रीव्ड पार्टी के पास यह अधिकार है कि वो कोर्ट में for the RESTITUTION OF CONJUGAL RIGHTS के लिए सूट फाइल कर सके। परंतु अगर कोई भी पार्टी इसके लिए कोर्ट में सूट फाइल करती है तो उसे यह प्रूव करना पड़ता है कि जो दूसरी पार्टी ने डिजर्ट किया है वो विदाउट एनी रीजनेबल एक्सक्यूज़ किया है। अगर वो इस फैक्ट को प्रूव कर देती है तो जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो दूसरी पार्टी पर शिफ्ट हो जाता है और रिस्पोंडेंट को यह प्रूव करना पड़ता है कि उसने जो डिजर्शन की है या उसने जो दूसरी पार्टी की सोसाइटी से अपने आप को विड्रॉ किया है वो किसी भी रीजनेबल एक्सक्यूज़ की वजह से किया है। अगर वो रीजनेबल एक्सक्यूज़ को प्रूव कर देता है तो उस केस में जो कोर्ट है वो रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal राइट की डिक्री को पास नहीं करेगी, परंतु अगर वो ऐसा करने में असफल हो जाता है तो उस केस में जो कोर्ट है वो रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal राइट की डिक्री को ग्रांट कर देगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई भी पार्टी दूसरी पार्टी के साथ मारपीट करती है और उसे क्रुएलिटी से डील करती है और जो एग्रीव्ड पार्टी है वो पहले वाली पार्टी को छोड़कर चली जाती है, तो उस केस में जो रिस्पोंडेंट है उसके पास यह रीजनेबल एक्सक्यूज़ है कि उसने बिकॉज ऑफ द क्रुएलिटी पहले वाली पार्टी की सोसाइटी को छोड़ा है या फिर डिज़र्ट किया है। तो इस केस में अगर जो रॉन्ग डूअर है वो रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal राइट के लिए सूट फाइल भी करता है तो इस केस में जो कोर्ट है वो रेस्टिट्यूशन की डिक्री को ग्रांट नहीं करेगी। इसके बाद हम अपने आंसर में बताएंगे कि जो रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal राइट का रिलीफ है वो एक पॉजिटिव रिलीफ है और इसका जो मेन एम है वो मैरिज को प्रिजर्व करना है, ना कि इसको डिस्टर्ब करना है एज लाइक द डाइवोर्स या फिर जुडिशियल सेपरेशन। ये मैरिज को प्रोटेक्ट करती है और ट्राई करती है कि जो दोनों पार्टीज़ हैं वो आपस में दोबारा से रीयूनाइट हो जाएं और उनके बीच में जो भी डिस्प्यूट हैं वो सॉल्व हो जाएं। इसके बाद हम अपने आंसर को कंक्लूड करेंगे और बताएंगे कि जो मैरिज है वो एक सोशल इंस्टीट्यूशन है और यह न सिर्फ पार्टीज़ के लिए ही बल्कि सोसाइटी के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यह सोसाइटी को कंटिन्यू रहने में हेल्प करता है by adding a unit into it. So जो कोर्ट है वो सोसाइटी के लिए भी यह ट्राई करती है कि जो मैरिज है उसको प्रिजर्व किया जाए और उसे टूटने से बचाया जाए। तो अगर कोर्ट को यह लगता है कि जो वो पार्टीज़ हैं वो आपस में रीयूनाइट कर सकती हैं और वो जो भी डिस्प्यूट है उसको सॉल्व कर सकती हैं, तो उस केस में वो रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal राइट की डिक्री को ज़रूर ग्रांट करती हैं। तो अगर किसी भी एग्ज़ाम में आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपने अपने आंसर को कुछ ऐसे ही अटेम्प्ट करना है। और अगर आप इस आंसर की पीडीएफ चाहते हैं या फिर हमारे आने वाले अगले आंसर्स की पीडीएफ चाहते हैं, वो आपको संडे टू संडे प्रोवाइड करवा दी जाएंगी। और अगर आपको हमारी कंसेप्ट क्लासेस समझ में आ रही हैं और आप इन्हें पसंद भी करते हैं तो आप हमारी हर एक वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। और जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक हमारी एमपीजेएस की टेस्ट सीरीज़ को बाय नहीं किया है वो हमारे इंडिविजुअल मॉक टेस्ट को भी बाय कर सकते हैं और उसे एनालाइज करने के बाद यह डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें हमारी टेस्ट सीरीज़ को बाय करना चाहिए या बाय नहीं करना चाहिए। अगर उनके मन में कोई भी डाउट है तो वो हमारे ब्रोशर में से हमारी टेस्ट सीरीज़ की सारी डिटेल को पढ़ सकते हैं और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो वो ब्रोशर में दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके उस डाउट को कभी भी क्लियर करवा सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स बिहार के जुडिशरी के एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं और वो हमारी टेस्ट सीरीज़ को बाय करने में इंटरेस्टेड हैं, वो हमारी टेस्ट सीरीज़ की सारी डिटेल हमारे ब्रोशर में से पढ़ सकते हैं। और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो वो ब्रोशर में दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके उस डाउट को कभी भी क्लियर करवा सकते हैं। Thank you.